नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं how to learn astrology YouTube channel. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। दोस्तों, अक्सर ये देखा जाता है कि परिवारों में कलह रहता है, देवरानी जिठानी में, भाई भाई में, पिता पुत्र में, बेटी व माँ में हमेशा ही कलह रहता है। यहाँ तक कि बहुत से लोग तो इस बात से भी परेशान हैं कि उनका उनके बॉस के साथ संबंध अच्छा नहीं होता है, जिसकी वजह से उनके नौकरी व व्यापार पे असर पड़ता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं बस एक चुटकी सौंफ का एक ऐसा उपाय जिससे कोई भी व्यक्ति आपकी हाँ में हाँ मिलाने लगेगा। दोस्तों, हाँ में हाँ मिलाने से अर्थ है एक प्रकार का वशीकरण। जी हाँ दोस्तों, लेकिन आपसे विनम्र निवेदन है कि आप इस प्रकार के किसी भी उपाय का कोई भी गलत। दोस्तों, काफी चीजें ऐसी होती हैं जो अपने आप में ही शक्तिशाली व चमत्कारी होती हैं, जिन्हें शास्त्रों में भी खास बताया गया है। यहाँ तक कि बहुत सी ऐसी चीजें भी हैं जिसके बारे में तंत्र शास्त्र में भी बताया गया है, जिनका परिणाम शीघ्र देखने को मिलता है और जिसके बारे में काफी कम लोग ही जानते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो हम आपको उपाय, टोटका या प्रयोग हम बताएंगे, यह आपकी मनोकामना की पूर्ति के लिए है। धन की सभी समस्याओं को दूर करने के लिए बहुत ही ज्यादा खास और विशेष है। काफी लोगों की ये समस्या रहती है कि जो भी मनोकामना वे सोचते हैं वे पूरी हो ही नहीं पाती है, बल्कि धन की जो समस्याएं उनके जीवन में होती है वे दिन प्रतिदिन और भी ज्यादा बड़ी होती जाती हैं। तो ऐसे में हम आपको बता दें कि जैसे व्यक्ति के पास जब माता लक्ष्मी का साथ नहीं होता है तो व्यक्ति धन की जुड़ी समस्याओं से ग्रसित होता ही जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको एक विशेष उपाय बताएंगे जिसे आप कर लेते हैं तो आपकी धन की जुड़ी सभी समस्याओं का अंत स्वतः ही हो जाता है। बस आप वीडियो को पूरा अंत तक अवश्य देखें और कमेंट बॉक्स में माता लक्ष्मी का नाम पूरे सच्चा सच्चे मन से श्रद्धा भाव से लिखें। साथ ही बजरंग बली की कृपा प्राप्त करने के लिए जय बजरंग बली अवश्य लिखें। प्रकार से प्रयोग ना करें। यह उपाय केवल अच्छी धारणा को धारण किए हुए व्यक्तियों के लिए है जो केवल अपने परिवार में कलह को समाप्त करना चाहते हैं, और वे लोग जो कि अपने परिवार में सुख शांति से रहना चाहते हैं, या फिर उन व्यक्तियों के लिए जो अपने नौकरी व्यापार को अच्छे तरीके से चलाना चाहते हैं ताकि उनके दिन अच्छे बीते, उनका घर वगैरह सुख शांति से रहे। क्योंकि दोस्तों, जिस घर में भी सुख शांति होती है वहां पर सदैव माता लक्ष्मी का वास रहता है, और जिन घरों में अशांति, कलह, द्वेष, लड़ाई व झगड़े होते रहते हैं, वहां पर माता लक्ष्मी कभी भी नहीं आती है। वहीं अगर आपके बॉस के साथ आपके अच्छे संबंध नहीं है या फिर आप कोई व्यापार करते हैं और आपके दुकान पर ग्राहक नहीं आते हैं, तो ऐसी स्थिति में आप इस उपाय को करके अपने घर में माता लक्ष्मी को निमंत्रण दे सकते हैं ताकि वे आपके घर में आए और आपके जीवन को संवार दें। दोस्तों, क्या वह क्या है वह उपाय जिसे करने से आप अपने जीवन में हमेशा ही सुख शांति भरा माहौल देख पाएंगे? इसको बताने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। तो अब हम बात करेंगे, बस एक चुटकी सौंफ रख दे यहाँ, कोई भी व्यक्ति आपकी हाँ में हाँ मिलाने लगेगा। दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आपको बस थोड़ी सी सौंफ लेनी है और एक लाल रंग के कागज में या फिर लाल रंग के कपड़े में इसे बांध करके आपको जिस किसी व्यक्ति का भी वशीकरण करना है या फिर जो आपकी इच्छा के विरुद्ध चला गया है, जैसे कि आपका पुत्र अगर आपकी बात नहीं मानता है तो अपने पुत्र के नाम से इस पुड़िया को या फिर कागज की जगह आपने अगर कपड़ा लिया है तो उस सौंफ वाली पोटली को अपने तकिए के नीचे इसे रख लें और अगले दिन की सुबह आप इसे बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। अगर व्यक्ति आपसे दूर है तो आप इसे बहते हुए जल में प्रवाहित करें, अन्यथा अगर व्यक्ति आपके नजदीक में रहता है, जैसे कि आप अगर अपने परिवार में ही सुख शांति के लिए उपाय कर रहे हैं तो आप उस सौंफ को पीस करके शरबत बना लें या फिर किसी भी खाने पीने की वस्तु में से मिला दें और आप सब परिवार, आप चाहें तो खुद भी इसका आप भोग लगा सकते हैं, यानी कि आप भी इसका सेवन कर सकते हैं और उस व्यक्ति को तो अवश्य ही खिला दें। एक से ज्यादा व्यक्ति हो तो भी आप उसे खिला सकते हैं, पिला सकते हैं। आप खुद देखेंगे कि इसका प्रभाव बहुत अधिक होने लगेगा। इसके प्रभाव को और भी ज्यादा बढ़ाने के लिए आप ज्यादा से ज्यादा बार इस उपाय को करते रहें। जितनी बार आप इस उपाय को करेंगे उतना ही ज्यादा आपको इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दें धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली।